हेलो फ्रेंड्स, आप अपने जीवन में कंप्यूटर का इस्तेमाल करते होंगे या इस्तेमाल कर रहे होंगे। तो कंप्यूटर हमारे जीवन में बहुत सारी ऐसी कोई भी है उनका बहुत ही आसानी से हल निकल जाता है।
प्रॉब्लम
तो कंप्यूटर के बारे में आपको कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स पता हो तो आप कंप्यूटर को काफ़ी स्मार्ट तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आज आपको कुछ ऐसे ही फाइव कंप्यूटर की कूल टिप्स एंड ट्रिक्स बताने वाला हूं और आप उनको सीख के आप भी एक स्मार्ट यूज़र बन सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। हेलो दोस्तों, मैं सत्यपाल शर्मा TECHNICAL DOST INDIA के चैनल में आपका स्वागत करता हूं। तो टिप्स नंबर एक की बात करते हैं। कंप्यूटर के जो हार्ड ड्राइव होते हैं उसको पूरा का पूरा कैसे हाइड करें। जैसे दोस्तों आपकी कोई भी पर्सनल या जो भी आपके इंपॉर्टेंट फ़ोटो वगैरह होते हैं, जो भी आपके डाटा होते हैं, जिनको आप एक फोल्डर के अंदर रख के हाइड कर सकते हो। वैसे मैंने पिछला वीडियो बनाया था, उसके अंदर मैंने एक फोल्डर को हाइड करके आपको बताया भी था और आप लोग सीख सीख भी चुके होंगे। तो आज मैं आपको पूरा का पूरा जो ड्राइव है उसको आपको कैसे हाइड कर सकते हो और उससे कैसे वापस ला सकते हो। जैसे कोई भी पूरा का पूरा ड्राइव है उसके अंदर आपकी जो भी फोटो वगैरह है उसको आप पूरा हाइड कर दोगे तो सामने वाले बंदा वैसे भी दो ड्राइव होंगे या चार ड्राइव होंगे, उनमें से आप एक ड्राइव पूरा हाइड कर दोगे तो तीन ड्राइव बचेंगे। तो उनमें से कोई भी छेड़छाड़ करे, बाकी एक ड्राइव आपका पूरा का पूरा हाइड रहेगा यानी गायब रहेगा। तो कैसे करते हैं आइए सीखते हैं वीडियो के अंदर। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं, चलिए देखते हैं।
तो दोस्तों कोई भी device है वो आपको अपने पीसी के अंदर या लैपटॉप के अंदर गायब करना है, हाइड करना है। जैसे मैं जो न्यू ड्राइव वॉल्यूम डी वाला है वो गायब करूँगा, तो देखते रहिए। सबसे पहले आपको दिस कंप्यूटर या माई कंप्यूटर पे आना है, फिर मैनेज पे आके ओके करना है, क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तब आपके सामने एक नया विंडो पॉपअप ऑन होगा और वहाँ पे आपको डिस्क मैनेजमेंट पे ओके करना है। और जैसे ही आप डिस्क मैनेजमेंट पे ओपन करोगे तो ये ओपन हो रही है। जितना भी टाइम ले ओपन होने में, एक मिनट, एक मिनट से एक मिनट तो नहीं लेगा, इससे कम ही लेगा, बहुत जल्दी ओपन हो जाएगा। ये देखिए, अब मैं ये वाला जो है इसको गायब करना चाहता हूँ। मान लो मेरा जो भी इसके अंदर इम्पोर्टेंट डाटा है या जो भी है, तो मैं इसको गायब करने के लिए सबसे पहले ओपन करूँगा। यहाँ पे आपको नाम दिख रहा होगा चेंज device लेटर, तो यहाँ पे आपको ओके करना है। ओके करने के बाद मैं आपको यहाँ से रिमूव कर देना उसको, यस। तो ये device है वो आपके कंप्यूटर से अब रिमूव हो जाएगा। मैं आपको चेक करा देता हूँ।
माई कंप्यूटर आप ओपन करोगे, ये देखिए डी वाला है गायब हो गया अब पूरा का पूरा। और बाई चांस आपको मान लो कि आपको अब फिर वापस कभी लाना होता है जो गायब किया हुआ device है, तब आप सिंपली जहाँ जिस वॉल्यूम को आपने जो हाइड किया है वहाँ पे आपको वापस वैसा का वैसा ही सेम टू सेम करना है और सिर्फ वहाँ पे ऐड करना है। यहाँ पे डी है, डी को आपको ओके करना है। ओके करने के बाद में जो device है वो वापस आपका ऐड हो जाएगा। चेक करा देता हूँ मैं आपको। यहाँ पे आके आप रिफ्रेश करोगे, ये देखिए वापस ऐड हो गया। तो बहुत सिंपल है, आप भी ऐसा कर सकते हो और अपने कंप्यूटर को बहुत ही स्मार्ट बना सकते हो।
तो ऐसे सिंपली दोस्तों आप किसी भी ड्राइव को है वो अपने कंप्यूटर के अंदर हाइड कर सकते हो। यदि दोस्तों यदि आपके हाइड कर रहे हो, वार्निंग या एरर का सिंबल आ रहा है, इसका मतलब आपके उस ड्राइव के अंदर कोई ना कोई सॉफ्टवेयर है वो पहले से इंस्टॉलेशन किया हुआ है। तो सी ड्राइव को छोड़ के आप किसी भी ड्राइव को हाइड कर सकते हो, लेकिन उसके अंदर किसी भी प्रकार का सॉफ्टवेयर है वो इंस्टॉल नहीं किया होना चाहिए। तो दोस्तों बात करते हैं टिप नंबर दो की। तो दोस्तों क्या होता है, कई बार हम लोग गूगल क्रोम या मोजिला ब्राउज़र चलाते हैं, उसमें बहुत सारे वेबसाइट है वो खोल लेते हैं अलग-अलग पेज से। तो कई बार क्या होता है, हमारे गलती से कोई ना कोई पेज है वो हम लोग कैंसिल कर देते हैं या क्लोज़ कर देते हैं, उसको हटा देते हैं। फिर वो पेज हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है और हमें पता भी नहीं होता कि हमने इसको हटाया कब से। तब या तो आप हिस्ट्री के अंदर जाके उसको ओपन करते हो या सर्च करके वापस उसको ओपन करते हो। तो जैसे ही आपने कोई भी वेबसाइट है जो आपने क्रोम में या मोजिला के अंदर जैसे भी आपने क्लोज़ की है, उसको आप जस्ट वापस लाना चाहते हो, तो आप सिंपली आपको एक तरीका बताऊंगा जिसे आप बहुत ही आसानी से बहुत सिंपल तरीके से वापस ला सकते हो। तो चलिए स्क्रीन पे और सीखते हैं टिप नंबर दो के बारे में।
तो दोस्तों जैसे मान लो मैंने बहुत सारे जो साइडें हैं वो टैप की हुई है। जैसे मान लो कि ये आपसे गलती से मान लो मेरे वाला यूट्यूब वाला चैनल है, ये साइड है, आपके एग्जांपल तौर पे समझा रहा हूँ, कोई भी साइड है वो आपसे ऐसे क्लोज हो जाए, अब ये क्लोज हो गया। अब इसको या तो आप सर्च करके लाते हो या फिर हिस्ट्री के अंदर जाके देखते हो। तो इसलिए आपको सिंपली क्या करना है, शिफ्ट के साथ अलर्ट दबा के और टी दबाना है। जैसे ही आप टी दबाओगे तो वो ऑटोमेटिक देखो वापस खुल रहा है। तो सेम वही की वही साइड है जो आपने पहले खोली थी, वही की वही साइड वापस आ जाएगी। एक बार आपको फिर से दिखा देता हूँ, आपको क्लोज़ करना है, कोई भी साइड आपसे क्लोज़ हो गई है तो शिफ्ट के साथ अलर्ट और सी टी दबाना है आपको। टी दबाते ही तुरंत जो साइड आपने क्लोज़ की है वो जस्ट ओपन हो जाएगी तुरंत ही। तो इससे आपको सर्च नहीं करना पड़ेगा। बहुत ही कूल टिप्स है आपके लिए।
तो दोस्तों टिप्स नंबर तीन की बात करते हैं, कंप्यूटर को ऑटो shutdown कैसे करें। हाँ दोस्तों, तो क्या आप चाहते हो कि कंप्यूटर आपके हिसाब से ऑटोमेटिक shutdown हो जाए, तो उसके लिए आप ऐसा बिल्कुल कर सकते हो। और उसके लिए क्या प्रोसेस करना होगा वो भी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। तो चलिए स्क्रीन पे और ध्यान से देखिए, कोई भी स्टेप छोड़ मत देना, आराम से आप लोग है वो इस चीज़ को कवर कर सकते हो और बहुत ही सिंपल है। तो चलिए दोस्तों चलते हैं स्क्रीन के ऊपर और सीखते हैं अपने हिसाब से कंप्यूटर को है वो आप shutdown कैसे करो।
तो दोस्तों आपको notepad ओपन करना है और notepad के अंदर आपको ये वाला जो टाइप करना है shutdown, फिर समय और टाइम जो दिया है मैंने साठ सेकंड टाइम दिया है। और आप इस हिसाब से अपना जो भी टाइम देना चाहते हो, यहाँ सेकंडों में होगा, साठ की जगह आप जितना भी करना चाहो उतना टाइम जो भी आप देना चाहो वो दे सकते हो। साठ की जगह आप एक सौ बीस कर सकते हो, एक सौ अस्सी कर सकते हो, यानी जो भी आपको कंप्यूटर ऑटोमेटिक shutdown करना है वो टाइम आपको यहाँ पे देना है। तो आप अपने हिसाब से दे सकते हो। मैंने साठ दिया है तो आप जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। अब इसको आपको यहाँ पे सिंपली सेव एज पे क्लिक करना है और जैसे ही इसको मैं अब डेस्कटॉप पे सेव कर रहा हूँ, एफ एफ नाम दे दिया। उसके बाद लास्ट में आपको नाम देना है डॉट लगा के बी ए टी, यानी इसको हम लोग कोड कर रहे हैं, और इसको डेस्कटॉप पे आपको सेव कर देना है। ये मेरे पहले से बनी हुई है, ये ऑलरेडी मांग रही है तो मैं इसको ओके कर देता हूँ। अब जैसे इसको ओके किया, आप इसको दो बार ट्रिप करके छोड़ोगे और जैसे ये ऑन मोड आएगा, ऑन ये कमांड आएगा, कमांड आने के बाद में आपका साठ सेकंड के बाद आपका कंप्यूटर है वो शट डाउन हो जाएगा।
तो दोस्तों ऐसे आप अपने कंप्यूटर या लैपटॉप को ऑटोमेटिक shutdown कर सकते हो। और कई बार आपके ये फाइल आप बनाओगे, बनाने के बाद ओपन करोगे एरर का सिंबल आएगा, तो इसका मतलब आपके कंप्यूटर में वायरस है, तो वायरस की वजह से ये फाइल सही तरीके से क्रिएट नहीं हो पाएगी। इस बात का विशेष ध्यान रखें। मैंने बता दिया, कुछ आप लोग क्रिएट करके और करोगे कि यूट्यूब पे तो TECHNICAL DOST INDIA सत्यपाल शर्मा ने बताया था और ये हो ही नहीं रहा, तो वायरस होगा तो ये ट्रिक काम नहीं करेगी। तो अब बात करते हैं टिप्स नंबर चार की। तो दोस्तों क्या आपको पता है कि आपका Computer Male है या फीमेल? नहीं पता, सोच भी रहे होंगे। तो आपको मैं बता दूं, तो ऐसा स-, बिल्कुल आप पता लगा सकते हो कि आपका Computer Male है या फीमेल। बात थोड़ी है अटपटी, लेकिन वास्तविक में आप अपने कंप्यूटर को, अ, जो है एक कोडेड करके पता लगा सकते हो कि आपका Computer Male है या फीमेल है। तो चलिए इसके बारे में पूरी डिटेल मैं आपको स्क्रीन पे बताता हूँ। आपको notepad उसी तरह सेम notepad करना है, एक कमांड देनी है और उसके बाद उस फाइल को save करना है VBS के अंदर, डॉट वी बी एस लगा के, और उसको आप ओपन करोगे। ओपन करने के बाद में आपको एक मेन्यू ओपन होगा, उसमें आप कुछ भी टाइप करना और वो आपका कंप्यूटर या लैपटॉप जो भी है वो स्पीक करेगा। यदि लेडीज़ की आवाज़, आवाज़ है तो वो आपका फीमेल है, यदि, अ, आदमी की आवाज़ है तो वो मेल है। तो चलिए देखते हैं स्क्रीन के ऊपर।
तो दोस्तों यहाँ से आप notepad भी ओपन कर सकते हो। मेरा पहले ही वो टेक्सेस फाइल ओपन की हुई है तो मैं यहाँ से सीधा कर रहा हूँ। और मेरा जो लिखा हुआ है पहले से ही कि क्या फाइल आपको लिखनी है पूरी, तो मैं आपको पूरा एकदम अच्छे तरीके से दिखा देता हूँ। ये आपको अपने कंप्यूटर या कहीं भी, जैसे आप लैपटॉप में या कंप्यूटर के अंदर अपने चेक करना चाहते हो कि मेल है या फीमेल है, तो ये जो टाइप किया है मैंने notepad के अंदर सेम टू सेम आप ऐसा का ऐसा उसके अंदर टाइप करना है। ध्यान रहे थोड़ी बहुत भी गड़बड़ हुई तो सिस्टम है वो स्पीक नहीं करेगा, आवाज़ नहीं करेगा या वायरस की तरह एरर बताएगा। फिर उसको आपको सिंपली क्या करना है, सेव कर, सेव एज पे क्लिक करना है और यहाँ पे आप फाइल को कुछ भी नाम दे सकते हो, एक्स वाई जेड जो भी देना है। मैंने दे दिया न्यू फाइल टेक्स्ट। फिर ध्यान आपको रखनी मेन ज़रूरी बात है, वो आपको ध्यान रखना है कि डॉट लगा के और वी बी एस लिखना बहुत ज़रूरी है और इसको आपको सेव कर देना है। तो मैंने डेस्कटॉप पे सेव किया तो ये देखिए डेस्कटॉप पे वो फाइल है वो यहाँ पे डेस्कटॉप के ऊपर आ गई है। अब इसको आप जैसे ही ओपन करोगे, ओपन करने के बाद में आप कीबोर्ड से कुछ भी लिखना तो वो स्पीक करेगा। स्पीक करने के बाद में आपको पता चल जाएगा कि आपका Computer Male है या फीमेल है।
दोस्तों टिप नंबर पाँच की बात करते हैं, लास्ट और फाइनल है। कई बार जैसे आप कंप्यूटर को क्या shutdown करते हो तो स्टार्ट पे जाके वहाँ से shutdown करते हो, या फिर विंडो टेन या एट पॉइंट वन यूज़ कर रहे हो तो साइड में जाके नीचे सेटिंग्स के नीचे जाके वैसे shutdown करते हो। तो आप सिंपली कीबोर्ड से भी बहुत ही आसानी से उसको है shutdown कर सकते हो। और shutdown करने के साथ साथ जैसे आपने कोई भी सॉफ्टवेयर या कोई भी प्रोग्राम है या गेम है, कुछ भी आपने ओपन कर रखा है और उसको आप डायरेक्ट क्लोज़ करना चाहते हो तो भी वही सेम चीज़ shutdown के लिए काम आती है, वही सेम यूज़ आप उसके लिए कर सकते हो। कोई भी चीज़ या सॉफ्टवेयर है या कोई भी प्रोग्राम आपने ओपन कर रखा है और उसको क्लोज़ करना है तो आप ऊपर जाके क्लोज़ के जाके वहाँ पे चिन्ह पे टिक करते हो, वहाँ पे क्लोज़ जाके क्लिक करके क्लोज़ करते हो। तो सिंपली मैं आपको बताऊंगा, जैसे आप दो बटनों से बहुत ही आसानी से कीबोर्ड से भी उसको shutdown कर सकते हो और साथ में कोई भी प्रोग्राम है या जो भी आप वर्क कर रहे हो या कोई भी सॉफ्टवेयर आपने ओपन कर रखा है उसको डायरेक्ट क्लोज कर सकते हो। तो चलिए स्क्रीन पे और देखते हैं।
तो दोस्तों जैसे मान लो मेरे गूगल क्रोम है वो ओपन हुआ हुआ है और मैं इसको सीधा सा क्लोज़ करना चाहता हूँ, पूरा क्लोज़ करना चाहता हूँ, तो आपको अलर्ट के साथ में फोर एफ फंक्शन कुंजी वाला जो है ना आप फोर दबाना है तो वो क्लोज़ हो जाएगा। और एक बार आप फिर से दबाओगे, जब कोई भी प्रोग्राम ओपन नहीं है तो एक बार फिर से दबाओगे तो shutdown का ऑप्शन भी यहीं पे आ जाएगा। तो बहुत ही सिंपल है।
तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो? आपको नॉलेज मिल रहा है, आपके लिए हेल्पफुल वीडियो है तो एक लाइक तो बनता है। यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए टाटा बाय बाय। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। धन्यवाद।